राजिस्तान की भारतिय जंता पार्टी की टीम खुश है अचारे प्रमोट किस्टम हमारे साथ है मुक्तारबास नक्वी हमारता जुड़ गए है अचारे जी क्या आपको लगता है इंडिया गड़ बंदन का भविश्य भी अब खत्रे में है यहां से अगर हम देखे तो कॉं अचारे जी एक चीज़ मुझे लगता है कि कॉंग्रेस की हार से इंडिया गड़ बंदन का भविश्य उज्जो अले संबफता मतला मुझे ऐसा लगता है क्योंकि कॉंग्रेस जीतती तो फिर वो मुश्किल ओड़ी थी दूसरी पार्टियों को आज यहां प्रियांका जी समाजबादी पार्टी भी कह चुकिया चालू पार्टी से लेकर चिर्कुट तक तो कॉंग्रेस का हारना इंडि गठ बंदन अलाइंस के लिए शायद बैतर नहीं होगा अचारे जी देखिया अमन जी और अमीज जी एक तो हमारी पार्टी हार रही है तो मैं बड़ा सदमे में हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ इस समय क्योंकि हमें बड़ी उम्मीद थी ये अलग बात है कि मैं हर हफ़ते ये बात कह रहा था लगातार कह रहा था कि वही सनातन का विरोध मत करो मैं कह रहा था कि आप भाजपा से लडो बीजेपी से लडो लेकिन आप भगवान राम से मत लडो मैं रोज कहता था ये बात और मैं ये भी कहता था कि प्रधान मंतरी भारत का होता है वो सिर्फ भाजपा का नहीं होता प्रधान मंतरी का अपमान मत करो प्रधान मंतरी का सम्मान करो देश की जनता भारत के प्रधान मंतरी का अपमान करना बरदाश्त नहीं करती है चाहें वो कोई भी प्रधान मंतरी हो और एक बात जो बहुत इंपोर्टेंट कहने जा रहा हूं अमिश्देव गंजी वो यह है कि कांग्रेस में कुछ नेता ऐसे हैं जो हिंदुत से चिरते थे उन्होंने हिंदुत को कमजोर करने के लिए जातिवाद की राजनीती को बढ़ावा देना शुरू किया तो देश की जनता में ये मैसेज गया कि ये जाती जनगरना और जातिवाद की जो राजनीती हो रही है ये कांग्रेस की मूल विचार धारा के खिलाफ है तो ये बात किलियर हो गई दूसरा ये जातिवाद का जो मुद्दा उठाय जा रहा है इसलिए उठाय कि हिंदुत को कमजोर करना हिंदू को स्पिलिट करना तो यह हिंदु धर्म के खिलाफ फैसला हुआ तो यह बातें जो हैं आज मैं आपसे सीधा पूछता हूं क्या ऐसे नेताओं में राहुल गांदी खुद शामिल है हां या ना क्योंकि वो भी बोल चुके हिंदुत्वा मा करने का नाम कि देखिए अमन जी राहुल गांदी जी बहुत ही अच्छे इंसान है बहुत ही निर्मल हिर्दे इंसान है उनकी इर्दगर्द के जो लोग है वह उनको गलत फीडिंग देते उनने गलत पट्टी पढ़ा देते उन्होंने ही सब कुछ बरबाद किया है तो मैं कि वहाँ पर कंपीट करती हुई दिख रही है क्या पांच सीटे समाजवादी पार्टी को कॉंग्रेस पार्टी नहीं दे सकती थी वहाँ पर लड़ने के लिए अगर वहाँ देती तो क्या आपको लगता नहीं है हाला कि जिस तरह की सुनामी है मद्द बरदेश के अंदर बीजेपी की कोई बड़ा फाइदा नहीं होता लेकिन क्या आपको लगता है कॉंग्रेस पार्टी में पॉलिटिकल एरोगेंस तना था कि वह अपने आगे किसी को समझी नहीं रही थी कुछ जिफके अखिलेश यादव ने यही अखिलेश यादव ते 2017 के विधान सबब च खुश होंगे कि बीजेपी जीत गई मद्रप्रदेश में क्योंकि मैं अखिलेश यादव जी को समझता हूं जानता हूं उनकी नेचर भी समझता हूं वो कमलनाज जी ने जो अखिलेश वकलेश कहा उसको बड़े दिल पे ले गए थे लेकिन समाजबादी पार्टी की वज अखिलेश यादव जी को मैं तो कह रहा हूँ सुनी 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 पहली बात इंडिया गटबंदन नाम की कोई चीज इस चुनाम में नजर नहीं आ रही थी दूसरी बात ये फैसले ही गलत थे कि आप हमें गाली दें हम आपको गाली दें राजी में और केंदर म सेल्फ पॉलिटिक्स करेंगे तो सवाल इस बात का है मुझे जो में कारण नजर आ रहे हैं पहला कारण है कि जाती माद की राजविती को देशने नाकार दिया